Hello guys, this is Ankur Kaushik and you are welcome on our channel UPSC Accessible. आज का हमारा टॉपिक है temperature, factors controlling temperature distribution. पहले हम पढ़ेंगे टेम्परेचर के बारे में, ठीक है, टेम्परेचर क्या होता है, हीट क्या होती है, ये सब चीज़ों के बारे में हम देखेंगे। और फिर क्या होता है, अभी हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि हर जगह इंसोलेशन जो है अर्थ के सरफेस पे बराबर नहीं आती है, कम भी है ज़्यादा भी है। तो इसका मतलब अगर इंसोलेशन कम है तो टेम्परेचर भी अलग अलग होगा, है ना। तो वो कौन कौन, लेकिन इंसोलेशन ही सिर्फ एक ऐसा फैक्टर नहीं है जो टेम्परेचर को कंट्रोल करे, और भी बहुत से फैक्टर हैं जो टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। क्या, जैसे मैंने बताया था आपको, जैसे जैसा हाइट बढ़ती जाएगी हवा एयर की डेंसिटी कम होती जाती है। बताया था मैंने आपको, एयर की डेंसिटी जब कम होगी तो उसकी हीट को जो एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी कम होती चली जाएगी, जैसे डेंसिटी उसकी कम होगी, है ना, क्योंकि उसमें ग्रीन हाउस गैसेस भी कम हो जाएगी, की परसेंटेज भी कम हो जाएगी। मान लीजिए सरफेस के पास यहाँ पे ग्रीन हाउस गैसेस हंड्रेड है, ऊपर जाकर टेन हो गई, तो इसकी कैपेसिटी भी तो टेन परसेंट ही रह गई ना। तो इसी तरीके से क्या बोल रहा है कि इंसुलेशन के अलावा और भी बहुत से फैक्टर्स हैं जो कि टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। वो फैक्टर कौन कौन से, उन फैक्टर्स के बारे में पढ़ना है। चैप्टर नाइन है, class eleventh geography NCERT. Chapter का नाम है solar radiation heat balance and temperature. अब देखो चैप्टर से ही पता चल रहा है आपको, पहले हमने पढ़ा सोलर रेडिएशन के बारे में, सोलर रेडिएशन कैसे आती है, कहाँ पे कितनी आ रही है, वो इंसोलेशन हमने पढ़ लिया। अब जब आ रही है तो जाएगी भी, है ना, यहीं तो नहीं, यहाँ रह जाएगी तो और तो फट जाएगी, इतना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाएगा। जा रही है, इसका मतलब जितना आ रही है उतनी जा भी रही है, तो हमारा आएगा हीट बैलेंस। हीट बैलेंस भी हमने पढ़ लिया, हीट बजट। अब क्योंकि वो आ रही है और वो जाती भी, उस जाने में और आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है उसको, है ना। पहले अर्थ उसको एब्जॉर्ब करती है, फिर अर्थ एनवायरनमेंट में भेजती है, फिर एनवायरनमेंट उसको एब्जॉर्ब करके आगे स्पेस में रेडिएट करता है, उसमें टाइम लैग रह जाता है। मान लीजिए थोड़ा, मान लीजिए दस मिनट लग जाता है उसको आने में, तो उस दस मिनट में कितना टेम्परेचर बढ़ जाता है अर्थ का, फिफ्टीन टू सिक्सटीन डिग्री। तो अर्थ ने एक, एक टेम्परेचर अपना मेंटेन करके रखा हुआ है, जो एवरेज पूरी अर्थ का टेम्परेचर है फिफ्टीन टू सिक्सटीन डिग्री। लेकिन अब यहाँ पे झोल आ रहा है कि ये टेम्परेचर अर्थ का एज ए होल है फिफ्टीन एवरेज, इसका मतलब कहीं पे ज्यादा भी हो सकता है, कहीं पे कम भी हो सकता है, है ना, ऐसा होगा। तो वही टेम्परेचर के बारे में हमें पढ़ना है कि कहाँ पे ज्यादा है, कहाँ पे कम है और क्यों है ऐसा, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो जिनकी वजह से ऐसा हो रहा है, उन सब के बारे में हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हमारा आता है टेम्परेचर है क्या। सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि टेम्परेचर क्या है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये हमारा अर्थ का सरफेस है, इसके ऊपर इंसोलेशन आई, इंसोलेशन अर्थ ने एब्जॉर्ब की, अब वो क्या बन गई, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन बन गई एब्जॉर्प्शन के बाद। तो अर्थ उसको रेडिएट करेगा। फिर से बता रहा हूँ, बीच में एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर इंसोलेशन को एब्जॉर्ब नहीं करता, एटमॉस्फेयर टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। अब ये एब्जॉर्ब करेगा, जिसकी वजह से हमारा एटमॉस्फेयर क्या होगा, उसको एब्जॉर्ब करेगा टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को, तो टेम्प तो क्या होगा, हीटअप हो जाएगा। कितना हीटअप हुआ है कितना हीटअप हुआ है हमारा एटमॉस्फेयर या हमारी अर्थ का सरफेस कितना हीटअप हुआ है, उसको नापने की जो डिग्री है वो टेम्परेचर है। हीट कितनी आई है उसको कैसे मेजर करेंगे हम? टेम्परेचर से। वो हमारा टेम्परेचर यहाँ पे लिखा भी हुआ है, the interaction of insolation with the atmosphere and earth surface creates heat which is measured in terms of temperature. Interaction किसका? इंसोलेशन का, with atmosphere and earth surface. Earth के सरफेस और एटमॉस्फेयर में जो इंटरेक्शन होगा किसका? इंसोलेशन का, जो सन से रेडिएशन आ रही है, तो क्या होगा उसकी वजह से? क्या होगा? हीट, हीट क्रिएट होगी, और उस हीट को मेजर करने की डिग्री क्या है? वो है हमारा टेम्परेचर। ठीक है, समझ आ गया यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। आगे अभी क्या बोल रहा है कि while heat represents the molecular movement of particles comprising a substance, the temperature is the movement in the degree of how hot और कोल्ड थिंग और ए प्लेसेस। क्या कह रहा है? टेम्परेचर क्या है? Temperature is degree of hotness और कोल्डनेस। मान लीजिए ये एक सब्सटेंस है एक्स, ये सब्सटेंस हॉट है या कोल्ड है, उसको नापेंगे कैसे? वो डिग्री टेम्परेचर है। अगर ये हॉट होगा तो इसका टेम्परेचर ज़्यादा है, अगर ये कोल्ड होगा तो इसका टेम्परेचर कम है। ठीक है, तो हॉटनेस या कोल्डनेस की डिग्री को नापने के लिए, मेजर करने के लिए जो हमारे पास डिग्री है उसको हम क्या बोलते हैं? टेम्परेचर। लेकिन अब यहाँ प्रॉब्लम आती है कि हीट, ठीक है, हॉट तो तब होगा जब हीट होगी और कोल्ड तब होगा जब हीट नहीं होगी। हीट की वैल्यू कम है तो कोल्ड हो गया, हीट की वैल्यू ज़्यादा है तो हॉट हो गया। लेकिन ये हीट क्या है? अब क्या होता है जब किसी सब्सटेंस पे, मान लीजिए एक सब्सटेंस है, उसमें इंसोलेशन आई, एनर्जी रिलीज हुई, तो उस सब्सटेंस में मॉलिक्यूल्स में एक हलचल सी मच जाती है, टेम्परेचर, एनर्जी ज़्यादा जाएगी, हलचल मच जाएगी, तो वो हीट अप होने लगता है, उसको बोलते हैं हीट होना। ठीक है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाते हैं, साइंस का कंसेप्ट है, बस इतना ध्यान रखिए कि molecular movement of particles comprising substance, जो सब्सटेंस के मॉलिक्यूलर मॉलिक्यूलर पार्टिकल्स जो होते हैं उनमें मॉलिक्यूलर मूवमेंट होने लगती है मॉलिक्यूल्स में, वो उसकी वजह से हीट जनरेट होती है। क्यों? क्योंकि एनर्जी आई है, एनर्जी के आने की वजह से। बस इतना याद रखना, आपको ज़्यादा याद नहीं रखना। समझ आ गया? तो यहाँ पे हमारी हीट की डेफिनेशन होगी, टेम्परेचर भी समझ आ गया हमें, टेम्परेचर के बारे में तो बता ही दिया है काफी कुछ। अब ये क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है फैक्टर्स कंट्रोलिंग टेम्परेचर, के काफी सारे फैक्टर्स हैं जो कि टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। उन टेम्परेचर में कौन-कौन से हैं? सबसे पहला हमारा लेटीट्यूड ऑफ द प्लेस, अभी मैं बता रहा हूं, बाकी बोर्ड पे समझाऊंगा। दूसरा बोल रहा है अल्टीट्यूड ऑफ द प्लेस, तीसरा बोल रहा है distance from sea and air mass circulation, चौथा बोल रहा है presence of warm and cold air currents, और पांचवा लोकल एस्पेक्ट्स। लोकल एस्पेक्ट्स तो होते ही हैं, लोकल एस्पेक्ट्स के बारे में क्या ही बताऊं, ठीक है, बताऊंगा, थोड़ा सा एक ब्रीफ दे दूंगा, इसमें नहीं दिया हुआ लोकल एस्पेक्ट्स के बारे में, लेकिन मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूंगा आपको लोकल एस्पेक्ट्स क्या है एंड में, क्लास के एंड में, ठीक है। तो अब इन चारों को हम वन बाय वन पढ़ते हैं, क्या बोला जा रहा है। सबसे पहले लैटिट्यूड पर आते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हमारा जो सबसे पहला फैक्टर है वो है लैटिट्यूड। ये कह रहा है कि जो distrib factor controlling temperature distribution पढ़ रहे हैं, इसमें एक फैक्टर है जो कि टेम्परेचर का Distribution कंट्रोल करता है अर्थ के सरफेस पे। उसमें सबसे पहला फैक्टर बोल रहा है लैटिट्यूड। इसका मतलब ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, है ना, है ना। तो कैसे, कैसे करता है ये कंट्रोल, मैं आपको बताता हूँ। ये हमारा ग्लोब है, ये हमारी अर्थ है, ठीक है, ये हमारा इक्वेटर है। हम ये बात ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि सबसे ज्यादा इंसोलेशन इक्वेटर पर रिसीव की जाएगी, पढ़ चुके हैं हम, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। सबसे ज्यादा यहाँ पे पढ़ी जाएगी सबसे ज्यादा, ठीक है। और जैसे जैसे दूर होते जाएँगे इंसोलेशन कम होती जाएगी, इक्वेटर के तरफ इंसोलेशन जो है वो कम होती जाएगी, ये हमें पता है। यहाँ पे कम होगी, यहाँ पे हाईएस्ट होगी इक्वेटर पे, पोल्स पे कम होती जाएगी, इतना पता है। इक्वेटर भी हमारा एक लैटिट्यूड है, ये भी हमें पता है। और आगे ऊपर तक 90 लैटिट्यूड्स तक हमने अर्थ को 90 लैटिट्यूड्स में डिवाइड किया हुआ है, ये नॉर्थ है, और 90 लैटिट्यूड्स में साउथ में। तो कोई जगह कौन से लैटिट्यूड पे है उससे टेम्परेचर का Distribution डिसाइड हो सकता है। मान लीजिए एक जगह 40 पे है या 45 पे है, तो हमने क्या पढ़ा था कि इक्वेटर से ट्रॉपिकल रीजन में जो 40 तक का रीजन है वहां पे सबसे ज्यादा टेम्परेचर होता है, वहां पे सबसे ज्यादा इंसुलेशन रिसीव की जाती है। 45 पे है तो यहां से थोड़ी कम होगी, लेकिन पोल से तो ज्यादा होगी, ये तो हमें पता ही है, समझ रहे हो ना। अब 40 पे हमें पता है 0 से 40 तक, 0 से 40 नहीं 10 से या 5 से कह सकते हैं। हमने क्या पढ़ा था, जो इक्वेटोरियल रीजन है ऊपर नीचे 5 डिग्री नॉर्थ 5 डिग्री साउथ, उसमें इंसोलेशन बहुत ज्यादा नहीं होती, उसमें गर्मी बहुत ज्यादा नहीं होती है। क्यों? क्लाउडीनेस रहती है यहाँ पे। यहां से आगे 40 तक सबसे ज्यादा जो ट्रॉपिकल रीजन है वहां पे सबसे ज्यादा, बहुत ज्यादा कंपैरेटिवली ज्यादा वो होती है, क्या, इंसोलेशन रिसीव की जाती है, तो टेम्परेचर भी ज्यादा रहेगा। इससे आगे जैसे हम जाते जाएँगे तो इंसोलेशन रिसीव कम होगी तो टेम्परेचर भी कम होता चला जाएगा। तो जनरल जो सर्कुलेशन है, जनरल जो पैटर्न है वो ये है कि इक्वेटर से जब हम पोल्स की तरफ चलते हैं तो टेम्परेचर जो है लैटिट्यूड जैसे जैसे ऊपर होते जाएँगे तो हमारा पोल्स की तरफ जाएँगे तो क्या होगा, उसमें हमारा टेम्परेचर कम होता जाएगा। जो जगह इक्वेटर से जितना दूर होगी उस पर टेम्परेचर उतना कम होगा। ये एक जनरल रूल है, ठीक है। इसमें कुछ एक्सेप्शन भी होती हैं क्योंकि एक ही फैक्टर तो नहीं है, बहुत सारे अलग अलग फैक्टर्स हैं। जैसे कि अगला फैक्टर जो हमारा आने वाला है ऑल्टीट्यूड, मैं भी समझा रहा हूँ आपको। मान लीजिए सबसे ज्यादा इंसुलेशन यहाँ पे होती है इक्वेटर पे या ट्रॉपिक्स में मान लो, ठीक है, लेकिन यहाँ पे है एक पहाड़ हिमालय, है ना, ट्रॉपिक्स में ही तो आते हैं, ट्रॉपिक्स से थोड़ा सा ही तो ऊपर है। या साउथ इंडिया में हमारे पहाड़ नहीं है क्या? वो तो बिल्कुल ट्रॉपिक्स में ही आते हैं। तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे टेम्परेचर कम होगा, वहाँ पे एल्टीट्यूड वाला फैक्टर काम कर, डोमिनेट करने लगेगा। तो ज्योग्राफी में मैंने आपको पहले बताया कि सिर्फ एक फैक्टर काम नहीं करता, बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा लैटिट्यूड के बारे में हमने पढ़ लिया। एनसीईआरटी क्या बोल रही है, the temperature of a place depends on the insolation received, कि किसी जगह पे कितना टेम्परेचर होगा वो उसके लैटिट्यूड पे, सॉरी किस पे डिपेंड करता है, इंसोलेशन कितनी आएगी, है ना। और इंसोलेशन में पता है कि लोअर लैटिट्यूड जो इक्वेटर है वहां पे सबसे ज्यादा आती है और पोल्स की तरफ सबसे कम आती है, और इक्वेटर से पोल्स की तरफ घटती जाती है उसकी वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे मैक्सिमम है, यहाँ पे मिनिमम है। It has been explained earlier, पहले बता चुके हैं that the insolation varies according to latitude, कि इंसोलेशन जो, अ, क्या बोलते हैं लैटिट्यूड के अकॉर्डिंग वेराई करती है। Hence the temperature also varies accordingly, तो टेम्परेचर भी तो वेराई करेगा भाई। यहाँ पे अगर इंसुलेशन ज्यादा आ रही है तो टेम्परेचर बढ़ने के चांसेस ज्यादा है, अगर कोई और फैक्टर काम नहीं कर रहा। यहाँ पे अगर इंसुलेशन कम आ रही है तो यहाँ पे टेम्परेचर कम होगा, अगर कोई और फैक्टर काम नहीं कर रहा है, वो बाद में बताएंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्लिप कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम ऑल्टीट्यूड पे। देखिए अब गर्मियाँ आ जाएंगी, गर्मियाँ जब आती हैं, गर्मियों की छुट्टियाँ पड़ती हैं, तो सभी घरों में प्लान बनता है कि पहाड़ों पे घूमने जाना है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ठंडा होता है, टेम्परेचर जो कम होता है, माहौल वातावरण पहले से ठंडा होता है। क्यों होता है ठंडा? ऑल्टीट्यूड। गर्मियों में प्लेन्स में गर्मी होती है लेकिन पहाड़ों पे ठंडा होता है। क्यों? क्योंकि वो ऊंचाई पर है, उनका अल्टीट्यूड सी लेवल से ज्यादा है। हमारा रूल ये कहता है कि कोई भी जगह सी लेवल से जितना ऊंची होगी उसका टेम्परेचर उतना कम होगा, और क्योंकि पहाड़ ऊंचे हैं तो पहाड़ों के ऊपर टेम्परेचर कम है, तो यहाँ पे ठंडा रहता है, इसलिए हम गर्मियों की छुट्टियों में वहाँ घूमने जाते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? देखिए वैसे इसके दो तीन रीजन हैं, ठीक है, अलग अलग, लेकिन एनसीईआरटी जो यहाँ पे हमें रीजन बता रही है वो ये बता रही है कि ये हमारा सरफेस है अर्थ का, इंसुलेशन आई, अर्थ ने वो इंसुलेशन रिसीव की और टेरेस्ट्रियल रेडिएशन रेडिएट की। ये हमारा एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर इंसुलेशन से गर्म नहीं होता, ठीक है, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन से गर्म होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, जो जगह सोर्स, सोर्स ऑफ हीट तो ये है अर्थ का सरफेस, जो एरिया सरफेस के पास होगा वो ज्यादा गर्म होगा कि नहीं होगा? कंपैरेटिवली जो एरिया सरफेस के दूर है ये वाला ज्यादा गर्म होगा, ये वाला कम गर्म होगा।
है ना। अरे यार एक गैस है, ये चूल्हा है, ठीक है, ये चूल्हा है, इसके ऊपर एक सरिया रख दो, ये वाला हिस्सा बिल्कुल लाल हो जाएगा, ये वाला हिस्सा गर्म हो जाएगा, ये वाला भी ठंडा पड़ा रहेगा। थोड़ी देर बाद ये वाला तो गर्म होकर बिल्कुल लाल हो जाएगा, लेकिन ये गर्म तो होगा लेकिन लाल नहीं होगा। तो इसका मतलब ये पॉइंट जो सरफेस सोर्स से दूर है, हीट ऑफ हीट के सोर्स से, एनर्जी के सोर्स से, वो उतना ज़्यादा गर्म नहीं हो रहा। वो यहाँ पे है। टेम्परेचर जो सरफेस है, नीचे वाला हिस्सा जल्दी गर्म हो रहा है, ऊपर वाला हिस्सा लेट गर्म हो रहा है, वो कम गर्म हो पा रहा है। समझ गए? यही कंसेप्ट यहाँ पे है। The atmosphere is indirectly heated by terrestrial radiation from below. Atmosphere ऊपर से गर्म नहीं होता, एटमॉस्फेयर नीचे से गर्म होता है जो अर्थ रेडिएट करती है। तो सोर्स जो ऑफ हीट है उसके पास वाला एरिया भी नीचे ही होगा। Therefore the places near the sea level record higher temperature. इसीलिए जो सी लेवल के पास जो प्लेसेस है वो हायर टेम्परेचर करते, रिकॉर्ड करते हैं than the places situated at higher elevation. किन के कंपैरिजन में? जो प्लेसेस हायर एलिवेशन पे सिचुएटेड है उस पर कम होगा टेम्परेचर, जो नीचे है सी लेवल के पास उन पे ज़्यादा होगा टेम्परेचर। बस इतनी सी बात है। एक टेम्परेचर और एक इसका रीज़न और होता है, बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है, लेकिन वो हम यहाँ नहीं डिस्कस करेंगे, हम जीएस में डिस्कस करेंगे क्योंकि दिया नहीं है एनसीईआरटी में। In other words the temperature generally decreases with increasing height. कह सकते हैं कि जैसे जैसे हाइट सरफेस से हाइट बढ़ती जाएगी किसी प्लेस की तो टेम्परेचर भी बढ़ता जाएगा। इस तरीके से मान लीजिए ये सरफेस है और कोई हमारा रीजन है वो इस तरीके से है, सबसे ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ होगा, सबसे कम यहाँ होगा ऑल्टीट्यूड के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे भी यहाँ से ज़्यादा टेम्परेचर होगा, है ना। The rate of decrease of temperature with height is termed as normal lapse rate. अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आई है आपके पास। ये कह रहा है कि हमने ये पढ़ लिया कि सरफेस से ऊपर जैसे हम जाएँगे एल्टीट्यूड बढ़ता जाएगा तो क्या होगा, टेम्परेचर कम होता जाएगा, ठीक है। इस प्रोसेस को कि जैसे हम अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ जाएँगे, ऊँची जगहों पर जाएँगे तो टेम्परेचर कम होगा, इसको, इस लॉजिक को, इस प्रोसेस को नॉर्मल लैप्स रेट कहते हैं। क्या बोलते हैं? नॉर्मल लैप्स रेट। याद रख लेना, आगे बहुत आने वाला है। और ये कितना होता है? 6.5 डिग्री पर थाउजेंड मीटर। मतलब हर थाउजेंड मीटर पे सी लेवल से थाउजेंड मीटर ऊंचाई पे लगभग 6.5 डिग्री टेम्परेचर कम हो जाता है। अगर 2000 पे पहुँच जाएँगे तो 13 डिग्री, 6.5 प्लस 6.5 है ना, इसी तरीके से बढ़ता चला जाएगा। तो अब सोच लो 3000 मीटर पे कितना कम हो जाएगा, लगभग 20 डिग्री कम हो जाएगा, लगभग 20 डिग्री कम, है ना, कितना फर्क पड़ने वाला है। तो ये हमारा एल्टीट्यूड भी हो गया। अब अगला जो हमारा है क्या है वो फैक्टर, वो है डिस्टेंस फ्रॉम सी। किसी जगह का सी से कितना डिस्टेंस पे है उससे भी फर्क पड़ता है वहां की टेम्परेचर क्या होगा। कैसे पढ़ते?
देखिए अगला इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है, जो कि टेम्परेचर Distribution को कंट्रोल करता है, वो है हमारा डिस्टेंस फ्रॉम the सी। क्या कहा जा रहा है यहाँ पे? वो ये कह रहा है कि कोई भी रीजन सी से कितना दूर है इस पे भी डिपेंड करता है कि उस जगह का टेम्परेचर कितना होगा। क्या कहता है ये, लॉजिक क्या है इसके पीछे? लॉजिक ये है कि लैंड जो है वो जल्दी हीट अप हो जाती है कंपेयर, इन कंपैरिजन टू सी, और जल्दी ही कूल डाउन भी हो जाती है इन कंपैरिजन टू सी। तो यहाँ पे टेम्परेचर एकदम से बढ़ता है, एकदम से घटता है। सी में ऐसा नहीं होता। सी में क्या होता है कि यहाँ पे टेम्परेचर धीरे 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 बढ़ेगा और फिर धीरे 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 कम होगा। इसको बोलते हैं। और जो रीजन सी के पास होगा वो इसके इन्फ्लुएंस में आ जाएगा, उसमें भी टेम्परेचर धीरे धीरे ही बढ़ेगा, धीरे धीरे ही कम होगा, एकदम से नहीं बढ़ेगा, ये कम होगा। इसको बोलते हैं मॉडरेटिंग इफेक्ट ऑफ सी। ठीक है, क्यों होता है ये, ये भी मैं भी आपको बताने वाला हूँ, लेकिन पहले उससे पहले देखते हैं एनसीईआरटी क्या कहती है। Another factor that influences the temperature is location of a place with respect to sea. क्या है एक और फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करता है टेम्परेचर को, वो ये है कि कोई भी जो जगह है, कोई भी रीजन है, वो सी से कितना दूर है, उसकी लोकेशन सी से कहाँ पे है। अगर वो बिल्कुल यहाँ पे होगा तो ये इफेक्ट काम नहीं कर पाएगा, यहाँ पे होगा तो बहुत ज़्यादा काम करेगा, यहाँ पे होगा तो कम काम करेगा। जैसे जैसे बढ़ते जाएँगे मॉडरेटिंग इफेक्ट ऑफ सी जो कम होता जाएगा और आगे तो बिल्कुल ही कम हो जाएगा। जैसे कि साउथ इंडिया में मॉडरेटिंग इफेक्ट होता है सी का, जो कोस्टल रीजन होते हैं। मुंबई एग्जाम्पल, वहाँ पे सर्दी नहीं होती, वहाँ पे एक जैसा ही मौसम रहता है पूरे साल, है ना। जितने भी कोस्टल रीजन है वहाँ पे एक जैसा ही मौसम रहता है पूरे साल। अंदर इंटीरियर में आप आ जाओ, नॉर्थ इंडिया देखो, वहाँ पे अलग है, सर्दी भी होती है, ठंड गर्मी भी होती है, एक्सट्रीम होती है। गर्मी हो रही है तो एकदम बहुत ज़्यादा हो रही है, ठंडी हो रही है तो बहुत ज़्यादा हो रही है, है ना। तो वो मॉडरेटिंग इफेक्ट नहीं है यहाँ पे। Compare to land the sea gets heated slowly. Again वही कि लैंड के कंपैरिजन में सी जो वो धीरे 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 गर्म होता है एंड लूजेज हीट स्लोली, और हीट भी धीरे धीरे लूज करता है। Land heats up and cools down quickly, जबकि लैंड क्या करती है, वो जल्दी गर्म होती है और जल्दी ठंडी होती है। Therefore variation in temperature over the sea is less compare to land. इसीलिए सी में जो है टेम्परेचर के वेरिएशन बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, धीरे धीरे होते हैं। मान लीजिए सूरज बहुत ज़्यादा चमक भी रहा है तो ये एरिया तो एकदम से गर्म हो जाएगा, ये एरिया अभी गर्म होना स्टार्ट होगा, अभी होते हैं धीरे धीरे चल रहे हैं, अभी जल्दी काहे की है, है ना। इस तरीके से यहाँ पे एकदम 40 डिग्री टेम्परेचर पहुँच भी चुका है, ये गर्म होना स्टार्ट ही हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है मॉडरेट हो जाएगा टेम्परेचर, बहुत जल्दी गर्म नहीं हो रहा। The place situated near the sea come under the moderating influence of land and sea breeze which moderate the temperature. Moderating effect तो हमने पढ़ लिया कि ये जो एरिया है, ये जो रीजन है, ये जो सी के पास है, ये under the influence of moderate moderation के मॉडरेटिंग इफेक्ट ऑफ सी के अंडर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन कैसे, मैकेनिज्म क्या है? मैकेनिज्म ये है कि ये हमारा सी है, ये हमारा सी है, ठीक है। अब होता क्या है कि ये लैंड तो गर्म हो चुकी है, इसका टेम्परेचर गर्म हो गया, ज़्यादा बढ़ गया, इसका टेम्परेचर अभी बढ़ा है, बढ़ना स्टार्ट हुआ है, तो ये ठंडी है। यहाँ की हवा गर्म हो चुकी है लैंड की, तो ये ऊपर जाएगी। यहाँ की हवा गर्म हो चुकी है लैंड की, तो ये ऊपर जाना स्टार्ट करेगी, करेगी गर्म हवा। जब ये गर्म करेगी तो यहाँ पे खाली हो गया, तो सी से जो हवा है वो इसको फिलअप करने के लिए आएगी। लेकिन जो हवा सी से आ रही है वो in comparison to this air is much cooler, क्योंकि अभी सी ने गर्म होना स्टार्ट ही किया है, यहाँ पे ऑलरेडी चालीस पहुँच चुका है टेम्परेचर। तो टेम्परेचर बढ़े, बढ़ता है, हवा गर्म होती है, उससे पहले ही सी ब्रीज चल जाती है। इसको हम बोलते हैं सी ब्रीज, जो सी से लैंड की तरफ आती है उसको सी ब्रीज कहते हैं। समझ गए? तो टेम्परेचर मॉडरेट हो गया, नहीं हो गया, पूरे दिन ऐसे ही होता रहता है, पूरे दिन लैंड हीट होती रहती है, सी उतना हीटअप नहीं होता। तो क्या होता है, सी भेजता रहता है, हीटअप होता है लेकिन इससे कम हो रहा है, लैंड से कम हो रहा है, तो कंपैरेटिवली ठंडी हवा आती रहती है पूरे दिन। रात को क्या होता है, रात को उल्टा हो जाता है, क्योंकि लैंड गर्म जल्दी होती है लेकिन लैंड ठंडी बहुत जल्दी होती है, तो रात को लैंड जो है ठंडी हो रही है, लेकिन सी जो पूरे दिन गर्म हुआ वो अभी ठंडा नहीं हो रहा, वो अब ठंडा होना स्टार्ट करेगा। पूरे दिन में शाम तक इसका टेम्परेचर मान लीजिए थर्टी पहुंचा, इसका फोर्टी पहुंच गया था, लेकिन अब सीधा इसका दस आ गया, आ गया, तो ये ठंडा होना स्टार्ट होगा, यहाँ पे ठंड बढ़, बढ़ सकती है। लेकिन यहाँ की हवा गर्म है तो ये ऊपर उठ जाएगी, ये हवा ठंडी है, ये इधर भागेगी अब। तो क्या होगा, अब सी से जो गर्म हवा आनी चाहिए थी, हवा चल जाएगी, इधर की हवा और गर्म ठंडी होगी क्योंकि पीछे लैंड है, पीछे भी लैंड है, वहां की हवा तो और ठंडी होगी, तो यहाँ से ये पीछे की हवा सारी इधर की तरफ भागेगी, तो यहाँ पे और मॉडरेटिंग इफेक्ट, ना टेम्परेचर बढ़ रहा है ना ज़्यादा घट पा रहा है। राजस्थान में दिन में चालीस पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर होता है, रात को आपको कंबल ओढ़ के सोना पड़ता है क्योंकि रेत बहुत जल्दी ठंडी होती है, है ना। तो ये यहाँ पे नहीं हो पा रहा है ऐसा। यहाँ पे क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि दिन में सी ब्रीज चल रही है, रात को लैंड ब्रीज चल रही है। इसका मैकेनिज्म ये है। तो ये हमारा टॉपिक खत्म हो गया, आपको समझ आ गया डिस्टेंस फ्रॉम the सी कैसे इंपैक्ट करता है। बाकी आगे डिटेल में तो बताएंगे इसके बारे में। अब हमारा अगला टॉपिक जो है वो है air mass and ocean currents. Air mass और ओशन करंट्स कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं टेम्परेचर को, ठीक है, वो देखते हैं एक बार हम।
अगला जो हमारा फैक्टर है जो कि टेम्परेचर Distribution को कंट्रोल करता है वो है हमारा क्या है, एयर मास। पहले तो ये बताओ कि एयर मास होता क्या है, ठीक है, मोटा मोटा बताता हूँ। ऐसा मान के चलो, देखो ये तो हमें पता है कि कहीं से अगर हवा आती है, मान लीजिए कहीं से गर्म हवा आ रही है, तो वो उस जगह पे टेम्परेचर बढ़ा देगी, और अगर कहीं से ठंडी हवा आ रही है तो उस जगह पे टेम्परेचर कम हो जाएगा। अब ये सोच के चलो कि बहुत बड़ा हवा की टुकड़ी है, कई सौ किलोमीटर लंबी, कई सौ किलोमीटर चौड़ी, फ्यू हंड्रेड किलोमीटर की बात कर रहा हूँ मैं, कुछ सौ किलोमीटर, और ये टुकड़ी अगर किसी जगह पे पहुंचेगी तो वो बहुत लंबे टाइम के लिए, उस लंबा टाइम मतलब कुछ घंटे या कुछ दिनों के लिए उस जगह के टेम्परेचर को इन्फ्लुएंस कर देती है। आपने देखा हो कई बार कि एकदम से क्या होता है, गर्मी है, एकदम से ठंडी हवा आने लगती है, दो तीन तक होती रहती है, कई बार बारिश भी हो जाती है। क्यों? वही पढ़ेंगे, एयर मासेस से बारिश भी आती है। इनफैक्ट साइक्लोन्स इन्हीं की वजह से होते हैं, जब दो एयर मासेस टकराते हैं। पढ़ेंगे अभी कैसे क्या होता है। अब एयर मासेस दो तरह के होते हैं, या तो ठंडे होंगे या गर्म होंगे। मान लीजिए यहाँ का टेम्परेचर 20 है या यहाँ का टेम्परेचर 30 है, कोई एयर मास अगर इसका टेम्परेचर 40 है तो ये गर्म हो जाएगा, यहाँ का टेम्परेचर बढ़ा देगा 10 डिग्री। और अगर इस एयर मास का टेम्परेचर 20 है तो इसका टेम्परेचर 10 डिग्री घटा देगा, है ना। तो क्या कह रहा है कि like land and sea breeze, जैसे लैंड और सी ब्रीज जो टेम्परेचर कम ज़्यादा कर रही थी, the passage of air mass also affects temperature. अगर कोई एयर मास कहीं से गुजरता है तो वो भी उस जगह का टेम्परेचर को इन्फ्लुएंस करता है। बता दिया मैंने आपको। The places which comes under the influence of warm air masses experience high temperature. Jin places पे वार्म एयर मासेस आ जाते हैं वहाँ पे क्या होता है, वो हाई टेम्परेचर एक्सपीरियंस करते हैं। And the places that come under the influence of cold air masses experience low temperature. और जिन प्लेसेस पे कोल्ड एयर मासेस आ जाते हैं वो क्या करते हैं, वो कम टेम्परेचर एक्सपीरियंस करते हैं। समझ रहे हो? पता है ना कि अगर यहाँ पे 20 डिग्री वाला आ गया और ऑलरेडी यहाँ पे 30 डिग्री है तो कोल्ड एयर मास है, यहाँ का टेम्परेचर कम हो जाएगा। और अगर यहाँ पे 30 की जगह 30 यहाँ का टेम्परेचर है लेकिन 40 वाला आ गया तो वार्म एयर मास है तो यहाँ का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। बता दिया। तो एयर मास कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं ये आपको समझ आ गया। एक चीज और आ जाती है यहाँ पे, similarly the places located on the coast where the warm ocean currents flow record high temperature. क्या कह रहा है, अगर कोई टेम्परेचर है, कोई सॉरी कोई रीजन है, वो एक ऐसे कोस्ट पे है जहाँ पे कि वार्म करंट फ्लोज करते हैं। देखो ओशन करंट्स होते हैं, ओशन में करंट्स होते हैं, ओशन में पानी की नदियाँ बहती रहती हैं, पानी का एक फ्लो होता है कि स्ट्रीम बहती रहती है, बाद में बताऊँगा अभी मैं रिवर जब। तो सपोज कीजिए, मोटा मोटा बताता हूँ अभी आपको कि ocean currents, ocean currents basically होते क्या हैं। सपोज कीजिए यहाँ पे ये पानी है पूरा इधर, लेकिन एक स्ट्रीम आ गई पानी की, उस पानी के बीच में एक पानी की धारा अलग से आई जिसका टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, ज़्यादा है, नॉर्मल इस टेम्परेचर जो, जो भी है उससे थोड़ा ज़्यादा है। तो ऑब्वियस सी बात है जब वो स्ट्रीम यहाँ इस कोस्टल रीजन में पहुंचेगी तो उस कोस्टल रीजन का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? अरे आग के पास खड़े होगे तो गर्मी लगेगी कि नहीं लगेगी? बर्फ़ के पास खड़े होगे थोड़ा तो ठंडा लगने लगता है ना, फ्रिज खोल के खड़े हो जाओगे ठंडा ही लगेगा। ऐसे यहाँ पे हो रहा है कि अगर कोई ओशन करंट आता है किसी कोस्टल रीजन पे, वो वार्म है तो उस जगह का टेम्परेचर घटा देता है, and then that place is located, uh, the coast where cold temperature flow. और अगर कहीं पे कोल्ड टेम्परेचर फ्लो कर रहा है तो उस प्लेस का टेम्परेचर कम हो जाएगा। इतनी सी बात है। यहाँ पे एक बात तो बताई एनसीईआरटी, लेकिन इसमें एनसीईआरटी में दी नहीं गई, सिर्फ ऊपर बताई थी कि लोकल एस्पेक्ट्स जो हैं वो भी किसी जगह का टेम्परेचर का जो, अ, Distribution को कंट्रोल करने फैक्टर, फैक्टर है बहुत बड़े। जी हाँ, लोकल एस्पेक्ट। सपोज कीजिए किसी जगह पे इंसोलेशन तो हो रही है, किसी जगह पे इंसोलेशन पूरी आ रही है किसी लैटिट्यूड पे, लेकिन वहाँ पे बादल बन रहे हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैंने आपको क्या दिया था, ट्रॉपिक, अ, इक्वेटोरियल रीजन्स, कि वहाँ पे इंसोलेशन, लैटिट्यूड कौन सा, जीरो लैटिट्यूड है, सबसे ज़्यादा इंसोलेशन यहीं पे आ रही है, लेकिन because of cloudiness इस जगह का अल्बेडो भी बढ़ गया, तो टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा है। इंसोलेशन तो आ रही है लेकिन टेम्परेचर इंसोलेशन सरफेस तक नहीं पहुंच पा रही है। जब सरफेस तक नहीं पहुंचेगी तो अर्थ उसको एब्जॉर्ब नहीं करेगी, फिर वो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन नहीं बनेगी, तो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। समझ गया आगे? तो लोकल एस्पेक्ट इस तरीके से काम करते हैं। तो ये थोड़ा बड़ा टॉपिक था लेकिन कंप्लीट हो गया है। I hope आपको सबको समझ आया होगा। कुछ नहीं समझ आया होगा तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं वो टॉपिक दोबारा से पढ़ा दूंगा, ठीक है। बाकी वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। Thank you.